Hello friends, welcome to our YouTube channel MunniDas। तो दोस्तों आज का डेट है 15 अगस्त, सो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे मेरे ऑल भारतवासियों को। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Option chain की Basic पार्ट को लेके और Option chain के बेस के ऊपर आप कैसे Strike price को सिलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि जब भी आप ऑप्शन में ट्रेड करते हो, अगर आप बैंक निफ्टी के ऑप्शन में ट्रेड करते हो, क्योंकि बहुत सारे जो बिगिनर्स होते हैं, बिगिनर्स लोगों के ज़्यादातर ये कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा Strike price को सिलेक्ट करें। तो आप एक बिगिनर्स हो, ठीक है, आपको भी जानना है कि Strike price को कैसे सिलेक्ट करें, Option chain का Basic पार्ट जाना है, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो दोस्तों फिलहाल मैं अभी Angel One के चार्ट्स में हूँ। आप देख सकते हो आप साइड में आपको देखने के लिए मिल रहा है बैंक निफ्टी का जो इंडाइसिस है, ये इंडाइसिस का चार्ट्स है जो मार्केट अभी रुका हुआ है 44,061 पे। ओके, तो अब भी फ़ोन में अगर ये वाला चार्ट्स ओपन करना चाहते हो, और दोस्तों इधर से आप देख सकते हो चार्ट्स है एंड चार्ट्स के पास आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है Option chain. तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको इस Option chain में आपको क्या करना है, Option chain में क्लिक करना है। तो दोस्तों इधर से आप देख सकते हो Option chain ओपन हो गया। तो मैं इधर आपको दिखाती हूँ कि फ़ोन में आप कैसे ओपन कर सकते हो।
तो दोस्तों इधर से आप देख सकते हो मैंने फ़ोन में Angel One ओपन किया है। तो अगर आपको भी फ्री में Angel One में डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, उस लिंक के माध्यम से आप फ्री में Angel One में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों इधर से आप देख सकते हो आप साइड में आपके सामने दो ऑप्शन आ रहा है, एक तो है निफ्टी और उसके बाद है बैंक निफ्टी, ठीक है। तो आप क्या करोगे, सिंपली इस बैंक निफ्टी के ऊपर क्लिक करोगे तो दोस्तों नीचे आप देख सकते हो आपके सामने दो ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, एक तो है चार्ट्स और एक है Option chain, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपली इस Option chain के ऊपर क्लिक करना है। तो दोस्तों इधर से आप देख सकते हो जो Option chain मैं आपको पीसी में दिखा रही हूँ, ये Option chain सिमिलर mobile में भी आ गया है, ठीक है। तो दोस्तों इतनी सिंपल तरीक़ों से आप भी क्या कर सकते हो, mobile में बैंक निफ्टी का Option chain ओपन कर सकते हो। तो चलिए मैं अभी कंप्यूटर के स्क्रीन में जाती हूँ।
तो दोस्तों Option chain के Basic पार्ट जानने के पहले हमको ये जानना है कि ATM, ITM and OTM क्या होता है, ठीक है। हम पहले अगेन चार्ट्स में जाते हैं। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो मार्केट अभी कौन सी जगह है, मार्केट अभी 44,600 पे है, राइट। और आपको तो पता है कि बैंक निफ्टी 100 पॉइंट्स के बाद बाद आपको ऑप्शन मिलता है। जैसे कि ये क्या होगा, ये 44,000 का ऑप्शन है, उसके बाद आपको मिलेगा 44,100, उसके बाद आपको मिलेगा 44,200, मतलब 100 बाद बाद आपको ऑप्शन मिलता है। जैसे कि अगर आप निफ्टी में करते हो तो आपको 50 पॉइंट्स के बाद बाद आपको क्या मिलता है, ऑप्शन मिलता है, लेकिन बैंक निफ्टी में 100 पॉइंट्स के बाद ही आपको ऑप्शन मिलता है, ठीक है।
तो पहले तो हम बात करते हैं ATM के ऊपर, ठीक है। ATM मतलब ये होता है एट द मनी। ATM मतलब क्या होता है, एट द मनी होता है। मतलब मार्केट अभी जहां है ये होगा एट द मनी। मार्केट अभी कहाँ है, 44,061, ठीक है, 44,061 पे है। तो ये 44,000 क्या होगा, एट द मनी होगा, ठीक है। मार्केट अभी जहां है इसको बोलते हैं एट द मनी। तो अभी हम बात करते हैं इन द मनी पे, ITM। ITM का फुल फॉर्म है इन द मनी. तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो मार्केट जो है, ओके, मार्केट जो है 43,800, मार्केट जो है 43,800 को क्रॉस करके ऊपर आया। उसके बाद मार्केट 43,900 को क्रॉस करके भी ऊपर आया। तो दोस्तों ये हो जाएगा इन द मनी. मतलब ये होता है कि मार्केट जिस प्राइस को क्रॉस करके ऊपर आ जाता है ये हो जाता है इन द मनी. क्लियर? तो दोस्तों कॉल एंड पुट का इन द मनी, OTM, ठीक है, आउट ऑफ द मनी, ये सब अलग होता है, मैं आपको आगे समझाऊंगी Option chain के ऊपर। तो ये सिंपल सा Basic चीज़ आपको जानना है कि एट द मनी क्या होता है। मार्केट प्रेजेंट जो मार्केट अभी है ये होता है एट द मनी. मार्केट जिस प्राइस को छोड़ के अपसाइड मूव किया ये हो जाता है, जिस प्राइस को छोड़ के अपसाइड मूव किया उस प्राइस हो जाता है in the money. And market जिस प्राइस पे पहुंचने वाला है, अभी मार्केट है 44,000 में, मार्केट अगर जाएगा तो कितना जाएगा, मार्केट जाएगा तो 44,200, उसके बाद 44,300 पे जाएगा, उसके बाद जाएगा 44,400 पे, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा out of the money. That means market अभी तक पहुंचा नहीं है, पहुंचेगा, ठीक है, पहुंचने वाला है। तो ये हो जाएगा OTM, that means out of the money. So clear हो गया। So ATM, ITM and OTM clear हो गया। तो अभी हम बात करेंगे CE और PE को लेके, ठीक है, क्योंकि मैं आपको ये चीज़ पहले ही बताना चाहती हूँ, क्योंकि बाद में मैं इसके ऊपर समझाऊंगी तो आपका कंफ्यूजन ना रहे। तो दोस्तों CE, CE क्या होता है, CE मतलब कॉल, CE मतलब कॉल। बहुत सारे जगह कॉल लिखा रहता है, बहुत सारे जगह CE लिखा रहता है। अगर आप Angel One में ऑप्शन जब भी ऐड करने जाते हो तो दोस्तों CE लिखा रहेगा, ठीक है। तो मैं इधर आपको दिखाती हूँ, आप क्या देख रहे हो कि मार्केट अभी है 44,000, राइट। आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जा सकता है, तो मार्केट ऊपर जाएगा तो क्या होगा, 44,100 को टच करेगा। तो सिंपली हम इस सर्च आइकन में सर्च करेंगे, ठीक है, 44,100। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आ गया, राइट। तो दोस्तों मैं ये वीडियो 15 अगस्त को बना रही हूँ, तो आपको तो पता है कि बैंक निफ्टी का एक्सपायरी होता है थर्सडे को, ठीक है। नेक्स्ट थर्सडे जो आने वाला है ये 17 अगस्त को आने वाला है, ओके। एंड उसके बाद जो थर्सडे आने वाला है ये है 24 अगस्त। धीरे धीरे आप देख रहे हो, उसके बाद 31 अगस्त को है ये एक्सपायरी होता है। तो आप नियरेस्ट वाला एक्सपायरी का जो ऑप्शन है ये आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आप कौन सा सिलेक्ट करोगे, जो कि है 17 अगस्त का, ओके। तो इधर आप देख सकते हो कि जब भी मैंने forty, forty four thousand one hundred इधर सर्च किया, आपके सामने ऑप्शन आ गया, एक तो आ गया CE और एक तो आ गया PE, ठीक है।
CE मतलब कॉल। अगर आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो आप CE खरीदोगे, अगर आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जाएगा तो आप PE खरीदोगे, ठीक है। तो मैंने इधर कौन सा सर्च किया, 44,100, मतलब मार्केट ऊपर जाने का व्यू है मेरे, ठीक है, इसलिए मैंने 44,100 सर्च किया, राइट। तो आपको क्या करना है, CE, CE को ऐड करना है। ये जो आप प्लस आइकन देख रहे हो, इस प्लस आइकन में आप क्लिक करोगे तो ये ऐड हो जाएगा। एंड इधर B for buy and S for sell, इधर आपके सामने ऑप्शन आ गया, तो इधर आप बाई सेल कर सकते हो, ओके। तो दोस्तों अगर आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जाएगा, मार्केट अभी 44,000 पे है मान लो, तो मार्केट अगर नीचे जाएगा तो कौन से ऑप्शन पे ये टच करेगा, 43,900, उसके बाद 43,800। तो आप क्या करोगे, सर्च आइकन में आप सर्च करोगे, ठीक है, 43,900 आप सर्च करोगे। चलो अभी हम सर्च करते हैं 43,900। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो आपके सामने ऑप्शन आ गया है 17 अगस्त का जो एक्सपायरी है, इसमें CE और PE आ गया। तो आप कौन से सिलेक्ट करोगे, आप PE सिलेक्ट करोगे, क्योंकि आपने सोचा कि मार्केट नीचे जाएगा, ठीक है, इसलिए आप इस प्लस आइकन में क्लिक करके आप क्या करोगे, आप PE को सिलेक्ट करोगे। तो दोस्तों ये क्लियर हो गया, CE मतलब कॉल एंड PE मतलब पुट, ठीक है। अगर मार्केट, अगर आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो आप CE खरीदोगे, अगर आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जाएगा तो आप PE खरीदोगे, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। चलो अभी हम Option chain पे जाते हैं। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो हमने जो चार्ट दिखाया, ठीक है, 44,000, ठीक है, 44,000 अभी क्या है, अभी करंट मार्केट है, ठीक है, 44,000 पे मार्केट अभी रुका है। इसका मतलब ये है कि 44,000 हो जाएगा at the money, okay. Call and put का सिमिलर है, एट द मनी है। तो इधर आप देख सकते हो ये जो आपको प्राइस देखने के लिए मिल रहा है ये कॉल का प्राइस है, और ये जो आप एलटीपी देख रहे हो ये पुट का प्राइस है, ठीक है, ये क्या है, ये पुट का प्राइस है। तो दोस्तों पहले हम कॉल को समझते हैं, ठीक है। कॉल मतलब CE, जब आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो आप क्या करोगे, CE खरीदोगे, राइट। तो दोस्तों फिलहाल मार्केट अभी है 44,000 पे, राइट, मार्केट कहाँ है 44,000 पे। तो अगर आप कॉल बाई करते हो तो ये कॉल का ये हो जाएगा, ठीक है, कॉल का ये हो जाएगा ITM, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ITM और ये हो जाएगा OTM। क्यों होगा, क्योंकि दोस्तों <clears throat> मार्केट अभी 44,000 पे है, आपका व्यू क्या है कि मार्केट क्या जाएगा, ऊपर जाएगा, CE की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों पहले हम CE को कंप्लीट कर लेते हैं, CE मतलब कॉल को पहले अच्छे से समझ लेते हैं, उसके बाद हम पुट के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों CE मतलब कॉल, तो मैंने क्या बताया, कॉल का ये है क्या हो जाएगा, ये इन द मनी होगा, ये आउट ऑफ द मनी होगा एंड ये हो जाएगा एट द मनी, ठीक है। तो मार्केट मैंने क्या बोला, मार्केट पहुंचने वाला है कि मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो मार्केट कौन से प्राइस पे, कौन से ऑप्शन पे जाएगा, 44,100 पे जाएगा, 44,200, 44,300, उसके बाद और भी ऑप्शन है आप देख सकते हो।
तो ये हो जाएगा out of the money because market अभी तक पहुंचा नहीं है, पहुंचने वाला है या फिर पहुंचेगा, ठीक है। ये हो जाएगा out of the money, clear. और ये हो जाएगा इन द मनी, क्यों? क्योंकि मार्केट 43,900 को टच करके ऊपर आ गया, 43,800 को टच करके ऊपर आ गया, 43,700 को टच करके ऊपर आ गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इन द मनी। तो मैं अभी आपको चार्ट्स में दिखाती हूँ, ठीक है। मैं इधर बैंक निफ्टी का चार्ट्स ओपन करती हूँ। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो मार्केट जो है 43,000, ठीक है, 43,800, 44,000, ठीक है। मैं अभी चार्ट्स को थोड़ा बड़ा करूँगी तभी आपको पता चलेगा। तो इधर आप देख सकते हो कि मार्केट 43,300, उसके बाद 43,400, 43,600, 43,900, इसको टच करके मार्केट ऊपर आया है, राइट। इसको टच करके मार्केट ऊपर आ गया है, दैट्स वाई ये हो जाएगा इन द मनी, ठीक है। तो हम अगेन चार्ट्स पे जाते हैं। तो दोस्तों ये आपका क्लियर हो गया कि मार्केट जिस प्राइस को टच करके ऑलमोस्ट ऊपर आ गया है, इस प्राइस हो क्या हो जाएगा, ये प्राइस हो जाएगा इन द मनी. ये मैं कॉल के बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम पुट के बारे में बात करते हैं कि पुट के in the money and out of the money क्या होता है। तो दोस्तों मार्केट अभी 44,000 में है, ये कॉल एंड पुट का एट द मनी होगा, ठीक है। एट द मनी सिमिलर होता है कॉल एंड पुट का। तो पुट मतलब क्या होता है कि अगर आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जाएगा तब आप पुट खरीदोगे, राइट। तो मार्केट 44,000 से नीचे जाएगा मतलब क्या होगा, तो मैं इधर आपको चार्ट्स में लेके जाती हूँ। तो मार्केट अगर, ठीक है, मैं चार्ट्स को 5 मिनट्स कर देती हूँ, ओके, 15 मिनट्स रखती हूँ। तो दोस्तों मार्केट अभी 44,000 पे है, तो मार्केट अगर नीचे जाएगा तो 43,900, उसके बाद 800, उसके बाद 700, 600, 500, राइट। तो इस प्राइस में मार्केट क्या होगा, मार्केट नीचे आएगा तो इस प्राइस को मार्केट धीरे धीरे टच करेगा, इस प्राइस को, राइट, इस ऑप्शन को टच करेगा। तो अभी हम अगेन चार्ट्स में जाते हैं, ये क्लियर हो गया कि मार्केट अगर नीचे जाएगा, ठीक है, मार्केट अगर नीचे जाएगा तो 43,900, 43,800 पे टच करेगा, राइट। तो ये हो जाएगा, ये पुट का हो जाएगा out of the money. Market अभी तक पहुंचा नहीं है, पहुंचने वाला है। और मार्केट का ये हो जाएगा इन द मनी, जो मार्केट ने इस प्राइस को टच करके आया है, जैसे कि 44,100, 44,200, 44,300, ठीक है, इसको मार्केट टच करके क्या होता है, नीचे आया है। तो दोस्तों अगेन हम चार्ट्स में जाते हैं।
तो इधर आप देख सकते हो मार्केट जो है, मार्केट 44,800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, तो मार्केट इसको टच करके नीचे आया है, ठीक है। मार्केट इसको टच करके नीचे आया है, इसलिए ये प्राइस क्या हो जाएगा, इन द मनी हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। मार्केट जिस प्राइस को टच करके नीचे आया है ये हो जाएगा इन द मनी, राइट। तो चलिए अभी हम अगेन Option chain पे जाते हैं। तो दोस्तों ये क्लियर हो गया। जब भी आप कॉल को बाय करते हो तो ये हो जाएगा आपका आउट ऑफ द मनी और ये हो जाएगा इन द मनी. जब भी आप पुट बाय करोगे तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा इन द मनी और ये हो जाएगा आउट ऑफ द मनी. तो ये क्लियर हो गया कि ATM, OTM and ITM क्या होता है, पुट एंड कॉल का, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम बात करते हैं कि Strike price आप कैसे सिलेक्ट करोगे, राइट। क्योंकि आपने देखा कि 44,000 पे अभी मार्केट है, तो ये दोस्तों एलटीपी जो है ये प्राइस है, ठीक है। ये क्या है, ये प्राइस है। जब अगर आप कॉल बाय करते हो, अगर आप 44,000 का कॉल बाय करते हो तो आपको देना पड़ेगा 242 रुपीज़, ये प्रीमियम है, ठीक है। मतलब एक एक जो क्वांटिटी होता है इसका प्राइस होता है 242। अगर आप पुट बाय करते हो, 44,000 का पुट बाय करते हो तो आपको प्रीमियम जो देना पड़ेगा ये है 161 रुपीज़, ठीक है। क्लियर हो गया। जब भी आप कॉल बाय करते हो ये कॉल का प्राइस है और ये पुट का प्राइस है। तो दोस्तों अभी हम चार्ट्स में जाते हैं। तो इधर आपने क्या देखा, मार्केट अभी 44,000 पे है, तो मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो कहाँ कहाँ जाएगा, 44,100, उसके बाद 200 पे जाएगा, ठीक है, राइट। तो अगर आप कॉल बाय करते हो तो क्या करोगे, 44,100 खरीदोगे, उसके बाद 44,200 खरीदोगे। चलो अभी हम ऑप्शन चार्ट्स पे जाते हैं, Option chain पे जाते हैं। तो इधर आप देख सकते हो जो 44,000 का कॉल ऑप्शन है ये हो जाएगा 242 रुपीज़, 44,100 का कॉल का प्राइस होगा 189 रुपीज़ और 44,200 का कॉल का प्राइस होगा 144.60 रुपीज़। तो अगर आप स्क्रॉल करोगे, ठीक है, अगर आप स्क्रॉल करोगे तो इधर आप देख सकते हो आपका जो कॉल का प्राइस और भी बहुत नीचे मिल रहा है, जैसे कि फाइव रुपीज़ में भी आपको कॉल मिल जाएगा, एट रुपीज़ में, नाइन रुपीज़ में, इलेवन रुपीज़ में भी आपको मिल जाएगा। लेकिन क्या आपको ये सिलेक्ट करना सही होगा? नहीं, ये गलत है, ठीक है। आप ये सिलेक्ट नहीं करोगे क्योंकि मार्केट अगर क्योंकि मार्केट अगर नीचे गिरेगा तो दोस्तों कितना पॉइंट्स तक गिर सकता है। मार्केट ऑलरेडी वन हंड्रेड पॉइंट्स तो गिरना बहुत इजी होगा। मार्केट अगर सॉरी मार्केट अगर ऊपर जाएगा, राइट, सॉरी मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो मार्केट को कितना पॉइंट्स तक जाना इजी होगा। मार्केट 44,100 पे जाएगा, उसके बाद 200, 300, 400 पे जा सकता है। लेकिन मार्केट 700, 800 पे जाना ये बहुत ही मुश्किल है क्योंकि मार्केट डेली डेली मूव नहीं देता है। ये मंथली वन टाइम आपको हज़ारों पॉइंट्स या फिर 800-900 पॉइंट्स का मूव देता है, डेली आपको नहीं मिलेगा, ठीक है।
तो दोस्तों आपको नियरेस्ट वाला Strike price को सिलेक्ट करना है। इधर आपको अमाउंट कम लग रहा है, ये देख के आप Strike price को मत सिलेक्ट करिए। इससे आपका क्या होगा, मार्केट अगर साइडवेज रहेगा ना तो आपका जो ये प्रीमियम होगा ना, ये प्रीमियम आधा या फिर जीरो भी हो सकता है, क्योंकि आप जितना दूर लोगे, मतलब OTM होता है, ठीक है, मार्केट इस जगह तो आने वाला, मार्केट इस जगह पहुंचा नहीं है, पहुंचेगा, ठीक है। तो अगर आप ये खरीदते हो तो दोस्तों इसमें क्या होगा, इसमें आते आते मार्केट का बहुत टाइम लग जाएगा, या फिर मार्केट अगर एक जगह पे साइडवे रहा ना तो दोस्तों आपका जो प्रीमियम होगा ये जीरो भी हो सकता है। इसलिए आपको जो Strike price सिलेक्ट करना है ये आपको 44,100 का Strike price सिलेक्ट करना है अगर आप कॉल बाई करते हो तो, अगर आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो। अगर आपके पास ये 189 रुपीज़ में आप नहीं ले सकते हो तो उससे थोड़ा दूर 44,200 का ले सकते हो, लेकिन मैं कभी ये सजेस्ट नहीं करूँगी आप ये वाला Strike price को लो, ठीक है, ये कभी मत करना। आ, अगर आप थर्सडे को ट्रेड करते हो, थर्सडे को बैंक निफ्टी का एक्सपायरी होता है तो दोस्तों थर्सडे को आपको कम प्राइस में प्रीमियम मिल जाता है, आपको एट द मनी ऑलमोस्ट तुम्हारा सेवेंटी एट्टी रुपीज़ में भी मिल जाता है। आपको थोड़ा वेट करना है, 12 बजे के बाद आपको कम प्राइस में भी, ठीक है, आपको ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, कभी कभी फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ में भी मिल जाता है। तो ये आप ओनली फॉर आपको थर्सडे को मिलेगा, लेकिन डेली आपको नहीं मिलेगा, एक्सपायरी के दिन ओनली फॉर आपको मिलता है। तो दोस्तों अगर आप कॉल बाई करते हो, अगेन मैं बताती हूँ, अगर आप कॉल बाई करते हो तो ये हो जाएगा एट द मनी, तो आपको नियरेस्ट वाला नेक्स्ट वाला प्राइस को सिलेक्ट करना है, ठीक है। 189 जो प्रीमियम है 44,100, ये वाले Strike price को सिलेक्ट करना है। अगर आपको लग रहा है कि आप नीचे वाला 44,200 का Strike price सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन उससे दूर मत जाना, ठीक है। तो दोस्तों ये कॉल का हो गया। तो अभी हम पुट के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों जब भी आप पुट बाई करोगे तो ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये एट द मनी है, 44,000 एट द मनी है। तो आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जाएगा, तो मार्केट नीचे जाएगा तो 43,900 पे जाएगा, उसके बाद 43,800। तो इधर आप देख सकते हो जो 43,600 का ये पुट का प्राइस है 52 रुपीज़, 43,800 का पुट का प्राइस है 21 रुपीज़, 43,100 का पुट का प्राइस है 12 रुपीज़। तो आप देख सकते हो आप जितना दूर जाओगे, मतलब OTM, जितना दूर OTM जाओगे तो दोस्तों आपको बहुत कम प्राइस में ये Strike price मिल जाता है, ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन ये गलती से भी आपको सिलेक्ट नहीं करना है, ठीक है। तो आपको पुट में कौन सा Strike price को सिलेक्ट करना है, इधर से लेके ये तीनों Strike price को आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो 44,000 का Strike price को आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, इधर 161, 43,900 में लग रहा है तो आपको 123, तो ये Strike price kya hota hai, राइट सही होता है।
और अगर आपको और भी थोड़ा पैसा कम है तो दोस्तों आप 43,800 का ले सकते हो, लेकिन 43,900 का लेना सही रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको क्लियर हो गया कि Strike price को आपको कैसे सिलेक्ट करना है जब भी आप पुट एंड कॉल बाई करते हो तो। सो दोस्तों आई होप कि आपको क्लियर हो गया कि ATM, ITM and OTM क्या होता है, CE, PE क्या होता है एंड Option chain का Basic भी आपको पता चल गया कि Option chain के बेस के ऊपर आप कैसे Strike price को सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा होगा तो वीडियो को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और कोई भी कंफ्यूजन रहे तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.